गार्डन सेशन है
कल देखा क्या खेला इंडिया, अब आ गया मजा।
इसके बाद गार्डन सेशन है ना?
लेकिन वो ऐप पे ना सर ने यूट्यूब पे डाल दिया है क्या?
पता नहीं।
ये यूट्यूब पे क्यों दिखा रहा है?
यूट्यूब पे डाल दिया उन्होंने।
वेरी गुड आफ्टरनून बच्चा लोग, welcome back to our channel newindianera, myself Burhanuddin MK, and आज हम लेके आ गए हैं अपना chapter number 2 Mechanical Properties of Fluid। 7 mark का बहुत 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 इंपॉर्टेंट चैप्टर गाइस, सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, इजी चैप्टर, बड़ा चैप्टर है, बड़ा चैप्टर है, लेकिन बहुत इजी चैप्टर है गाइस, ठीक है। तो कैसे हो आप सब? आई होप सो हमारे जो चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं वन शॉट में, that is nothing but oscillation, rotational motion, kinetic theory of gases, और नेक्स्ट 2 दिन में हमारा Mechanical Properties of Fluids भी हो जाएगा। तो ये सारे, ये सारे चैप्टर्स आप घर पे साथ-साथ पढ़ते जा रहे हो, न्यूमेरिकल सॉल्व करते जा रहे हो। आई होप सो हम और आप दोनों मिलके साथ चल रहे हैं और कैसे भी हमें बोर्ड एग्जाम क्रैक करना है। ओके, तो कैसे हो बच्चों, सब लोग ठीक? बढ़िया, एकदम बढ़िया। जरा जल्दी से एक बार थम्स अप दिखा दो बेटा। पोर्शन तो हो गया है, पोर्शन तो अपना हो गया है, ये तो वन शॉट है, तो भी मिल जाएगा वन शॉट, आपको टेंशन मत लो करके बेटा, please don't worry about it. Viraj, कौन से नोट्स चाहिए बेटा आपको? टेलीग्राम चैनल पे मिल जाते हैं बेटा। धानु, धानु बेटा लेक्चर पे ध्यान दे दे, भूमि को बाद में हाय बोल, भूमि कहीं नहीं जा रही है, लेक्चर में ही है। Good afternoon, good afternoon guys. Shivam Kulkarni, ऐसा बहुत रेयर केस में होता है बेटा, बहुत रेयर केस में, क्योंकि बोर्ड ने जो पैटर्न आपको दिया है वो पैटर्न के अकॉर्डिंगली ही पेपर बनेगा। बहुत रेयर केस में ऐसा हो सकता है कि एक आध दो चैप्टर का वेटेज ऊपर नीचे हुआ हो या 3-4 चैप्टर का वेटेज ऊपर नीचे हुआ हो, लेकिन बोर्ड ने हमें जो पैटर्न दिया है वो पैटर्न ही हमें फॉलो करना है, ठीक है। श्योर, तो टेंशन मत लो गाइस।
ओके, तो without, without wasting the time guys, let's move ahead. तो आते हैं हम लोग chapter number 2, Mechanical Properties of Fluid. Mechanical Properties of Fluid. Okay, chapter number 2 है अपना ये। अच्छा बेटा, अब ये जो चैप्टर है ना, ये चैप्टर जो है अपना, ये चैप्टर एक्चुअली 3 पार्ट में डिवाइडेड है। ये चैप्टर कितने पार्ट में डिवाइडेड है बेटा? 3 पार्ट में डिवाइडेड है ये चैप्टर अपना। 1, 2 एंड 3, 3 पार्ट में डिवाइडेड है। पहला पार्ट, पहला पार्ट है हमारा स्टेटिक फ्लूइड, दूसरा पार्ट है हमारा फ्लूइड डायनामिक्स, और तीसरा पार्ट है हमारा सरफेस टेंशन एंड विस्कोसिटी। ये 3 पार्ट में डिवाइडेड है chapter, static fluid, fluid dynamics and surface tension and viscosity. ये 3 पार्ट में अपना चैप्टर पूरा डिवाइडेड है। अब बेटा अगर हम लोग डिटेल में देखें, डिटेल में देखें तो यहां हम क्या पढ़ने वाले हैं? स्टेटिक फ्लूइड में हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? हम पढ़ेंगे प्रेशर के बारे में। प्रेशर क्या होता है, व्हाट इज प्रेशर। देन हम पढ़ेंगे प्रेशर ड्यू टू वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लिक्विड कॉलम, करेक्ट मेरा बच्चा। उसके बाद हम पढ़ेंगे मेजरमेंट ऑफ प्रेशर, जिसमें हम दो डिवाइस पढ़ते हैं मेजरमेंट ऑफ प्रेशर में। एक पढ़ते हैं हम बैरोमीटर, दूसरा पढ़ते हैं हम ओपन ट्यूब मैनोमीटर, और फिर पढ़ते हैं हम लोग last Pascal's law and its application.
ये अपना पहला पार्ट है चैप्टर का। प्रेशर क्या होता है? Pressure due to a vertical और horizontal liquid column. Then measurement of pressure में हम दो डिवाइसेस पढ़ते हैं, बैरोमीटर, ओपन ट्यूब मैनोमीटर, और हम लोग पढ़ते हैं लास्ट में Pascal's law and its application. Application में भी दो चीजें पढ़ते हैं हम लोग, hydraulic lift and hydraulic brakes. फिर गाइस आता है फ्लूइड डायनामिक्स। फ्लूइड डायनामिक्स में हम लोग पढ़ते हैं कुछ important term, what is streamline and turbulent flow. फिर हम पढ़ते हैं what is equation of continuity. फिर हम पढ़ते हैं बर्नौलीज थ्योरम और एंड उसके एप्लीकेशन, एंड इट्स एप्लीकेशन। इतना पार्ट हम लोग किसमें पढ़ते हैं बेटा? फ्लूइड डायनामिक्स में। और सरफेस टेंशन में गाइस, सरफेस टेंशन में हम इंट्रोडक्शन देखते हैं उसका। इंट्रोडक्शन में एक्चुअली में हम पढ़ते हैं some important terms, some important terms, फिर molecular theory of surface tension, molecular theory of surface tension, ठीक है। थर्ड, फिर हम पढ़ते हैं एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट, फिर हम पढ़ते हैं लैपलेस स्फेरिकल मेम्ब्रेन, फिर हम पढ़ते हैं कैपिलैरिटी, इसमें बहुत सारी चीजें पढ़ते हैं गाइस। फिर हम पढ़ते हैं विस्कोसिटी, जिसके अंदर हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है, न्यूटन्स लॉ, स्टोक्स लॉ और टर्मिनल वेलोसिटी का डेरिवेशन। ये है आपका पूरा चैप्टर नंबर 2, आपका पूरा चैप्टर नंबर 2 है ये।
ठीक है गाइस, पूरा कंप्लीटली। आप बोलोगे सर इतना सारा है, अरे इतना सारा है, लेकिन ना देख यहां पर ये पार्ट थोड़ा थियोरेटिकल है, फिर ये डेफिनेशन है, ये डेफिनेशन है, ये एक पार्ट थोड़ा सा बड़ा है, फिर ये आगे का पार्ट डेफिनेशन है, ये एक थियोरेटिकल आंसर है, ये थियोरेटिकल आंसर है, ये एक डेरिवेशन है, यहां पर एक डेरिवेशन है और यहां पर एक डेरिवेशन है, बाकी सब लॉज वगैरह है, ठीक है, बाकी सब लॉज वगैरह है। तो चैप्टर बड़ा है, माना बड़ा है बेटा, तभी तो सात मार्क का वेटेज है, सेवन मार्क का वेटेज है। और मैं ना बच्चों को हमेशा एक्सप्लेन करता हूं कि ये जो सात मार्क का चैप्टर जो है ना बेटा, ये हमेशा थरोली रिवाइज करो, क्योंकि ये चैप्टर ना आपको तीन मार्क और दो मार्क के क्वेश्चन में दिखने वाला है। तीन मार्क के और दो मार्क के, मतलब सेक्शन बी और सेक्शन सी में आपको दिखेगा ही दिखेगा, ठीक है। बहुत देखो चांसेस है सेक्शन डी में भी दिखे, लेकिन थोड़े रेयर चांसेस है सात मार्क के क्वेश्चन के आने के। सात मार्क में जो मोस्टली क्वेश्चन आता है वो केटीजी का होता है नीचे सेक्शन डी में, ठीक है। तो एक आधा सेशन उस पर भी लूंगा मैं, जब आपको मैं गाइड करूंगा कि पेपर को कैसे एनालाइज किया जाता है, कैसे इवैल्यूएट किया जाता है, कैसे कम पढ़ के हम ज्यादा मार्क्स ला सकते हैं। एक बच्चे ने एक बच्चे ने चैप्टर इसके नीचे कमेंट किया था, मार्क्स ही मार्क्स होंगे करके, ओके। तो आ, बताऊंगा वो भी, वो भी बात बताऊंगा आप लोगों को मैं, ठीक है बच्चा। तो आज के, आज के सेशन में देखो बड़ा चैप्टर है गाइस, ठीक है, दो लेक्चर में खत्म करना है हमें। मैं कोशिश करूंगा कि सरफेस टेंशन का पूरा पार्ट आज हम खत्म कर लें, पूरा पार्ट, और बाकी पार्ट हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में खत्म करेंगे, ठीक है। तो आज हम लोग कोशिश करेंगे कि सरफेस टेंशन का पूरा पार्ट खत्म कर ले, इजीली खत्म कर लेंगे हम लोग, ठीक है। तो बढ़े आगे, तो यहां पर पहले मैं लिख देता हूं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ओके। बढ़ते आगे, सबसे पहले हम लोग ले लेते हैं इंट्रोडक्शन, जिसके हम लोग हम लोग पढ़ने वाले हैं। क्या पढ़ेंगे मेरा लाला, बोलो बच्चा लोग। हम पढ़ेंगे सम इंपॉर्टेंट टर्म्स, कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स पढ़ेंगे हम लोग। बहुत बार पढ़े जा चुके हैं गाइस, शायद पॉसिबल हो ईच एंड एवरीथिंग मैं ना लिखूं, ओके, क्योंकि इतना टाइम नहीं है हमारे पास, ठीक है, हम वन शॉट ले रहे हैं, इतना टाइम नहीं है, लेकिन एक्सप्लेन सारी चीजें करते हुए जाऊंगा, ठीक है। तो कुछ फोर्सेस पढ़े थे अगर आपको याद होगा गाइस। सबसे पहला पढ़ा था हम लोगों ने कोहेसिव फोर्स, The intermolecular force of attraction between molecules of same substance. The intermolecular force of attraction between molecules of same substance is called as cohesive force. तो क्या है ये? ये है intermolecular force of attraction between molecules of same substance. एक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन किसके बीच में? दो intermolecular force of attraction between molecules of same, same substance के मॉलिक्यूल। सेम सब्सटेंस मतलब क्या कि liquid liquid, air air, solid solid, same substance होना चाहिए, ठीक है, उसे हम कहते हैं कोहेसिव फोर्स। फिर सेकंड हमने पढ़ा बेटा अडहेसिव फोर्स। तो अडहेसिव फोर्स क्या होगा मेरे बच्चों को पता है? अडहेसिव फोर्स क्या होगा sir? The intermolecular force of attraction between molecules of different substance. क्या है बेटा? Intermolecular force of attraction between the molecules of different substance is called as adhesive force, is called as adhesive force. अब बेटा अगर आपने देखा होगा कभी कारपेंटर को काम करते हुए देखा है कारपेंटर, या फिर अगर आपको याद होगा तो मेरा कंसेप्ट बैच के लेक्चर दिखाऊंगा, तो हमने, अ, थ्रेड के माध्यम से एक ग्लास से दूसरे ग्लास में पानी शिफ्ट किया था, तो वहां पर किसका बन रहा था बेटा फोर्स? लिक्विड और थ्रेड, लिक्विड और सॉलिड के बीच में फोर्स बन रहा था, तो वो अडहेसिव फोर्स है, ठीक है। जब कारपेंटर, जब कारपेंटर प्लाई पे लैमिनेट चिपकाता है, सनमाइका लैमिनेट चिपकाता है, तो वो क्या करता है, पहले प्लाई के ऊपर पूरा फेविकॉल लगाता है, फिर लैमिनेट के ऊपर पूरा फेविकॉल लगाता है और दोनों को चिपका देता है। तो वहां पर एक्चुअली में बॉन्ड किसके बीच में बन रहा है, फोर्स किसके बीच में डेवलप हो रहा है, फेविकॉल और प्लैंक के बीच में। तो liquid solid different substance adhesive. इसीलिए आप देखो वो जो ग्लू होते हैं ना फेविकॉल वगैरह ऐसे अलग-अलग फेविक्विक, उनके ऊपर लिखा होता है अडहेसिव ग्लू, वहां पर अडहेसिव फोर्स डेवलप होता है। फिर पढ़ना है अपने को third, range of molecular attraction.
Range of molecular attraction. Range of molecular attraction क्या है बेटा? It is the maximum distance between two molecule. It is the maximum distance between two molecule up to which intermolecular forces are effective. वो ज्यादा से ज्यादा डिस्टेंस दो मॉलिक्यूल के बीच का जहां से एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल के ऊपर फोर्स एग्जर्ट कर सकता है, मतलब मैं उसको अपनी तरफ खींच सकता हूं या वो मुझको अपनी तरफ खींच सकता है। The maximum distance between two molecules up to which intermolecular forces are effective. Maximum force between two molecules up to which inter, Hemant sir, पानी, intermolecular forces, inter, अरे यार ये कहाँ ऊपर चल गया, सुना ये टेढ़ा का है हो जाता है भाई। The maximum distance between two molecules up to which intermolecular forces are effective, are effective. दो मॉलिक्यूल के बीच का मैक्सिमम डिस्टेंस जिसके बीच, okay, the, the maximum force between two molecules up to which intermolecular forces are effective. दो मॉलिक्यूल्स के बीच का वो मैक्सिमम डिस्टेंस जहां से एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल पे अपना फोर्स एग्जर्ट कर सकता है, इसे हम कहते हैं रेंज ऑफ मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन। आगे बढ़े, next, that is nothing but sphere of influence. Sphere of influence. बेटा जब बहुत सारे मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से इंटरैक्ट करते हैं, जब बहुत सारे मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से क्या करते हैं बेटा, इंटरैक्ट करते हैं, बहुत सारे मॉलिक्यूल एक दूसरे से इंटरैक्ट करते हैं, ओके, तो जब बहुत सारे मॉलिक्यूल एक दूसरे से इंटरैक्ट करते हैं तो एक मॉलिक्यूल अपने आप को क्या बना लेता है बेटा, सेंटर। क्या बना लेता है, सेंटर। जरा चेक कर, ओके। और, और ये मॉलिक्यूल हर एक मॉलिक्यूल से एक फिगर, मतलब ये सारे मॉलिक्यूल दूसरे उसकी रेंज में है ना, तो अगर मैं इसको एक फिगर बनाऊं तो ये एक मेरा थ्री डी फिगर बनेगा, करेक्ट? एक स्पीयर तरह बनेगा ना। अरे जब बहुत सारे मॉलिक्यूल इंटरैक्ट हो रहे हैं तो इन सारे मॉलिक्यूल्स में से एक मॉलिक्यूल अपने आप को क्या बना लेता है, सेंटर, और ये सबको जो उसकी रेंज में अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। तो अगर ऐसे देखने जाओगे तो क्या बनता है, एक स्पीयर बनता है, एक थ्री डी फिगर बनेगा ना, कि मॉलिक्यूल तो हर जगह है, करेक्ट। सर्कल नहीं बनेगा, स्पीयर बनेगा, क्योंकि मॉलिक्यूल थ्री डी है ना बेटा, मॉलिक्यूल्स तो हर जगह है, तो हर जगह से अपने मॉलिक्यूल्स को क्या कर रहा है, अट्रैक्ट कर रहा है, तो क्या बनेगा, एक स्पीयर। तो it is an imaginary sphere with given molecule as center and radius equal to range of molecular attraction. It is an imaginary, it is an imaginary sphere, it is an imaginary sphere with given molecule as center and radius equal to range of molecular attraction. Range of molecular attraction. Clear? इसके बाद अपने को देखना है बेटा surface film. Surface film. What is surface film? It is the uppermost. बेटा कभी कांच के गिलास में पानी लिया है? कांच के गिलास में जब आप पानी लेते हो तो आप देखो ऊपर ना ऐसे आपको एक डार्क कलर का ऐसे एक थिन सा लेयर दिखेगा। It is the uppermost thin layer of a liquid surface. It is the uppermost thin layer of a liquid surface whose thickness is equal to range of molecular attraction. The uppermost thin layer of a liquid surface whose thickness is equal to range of molecular attraction. It is the uppermost thin layer of a liquid surface whose thickness is equal to range of molecular attraction. इसका थिकनेस किसको इक्वल है बेटा? Range of molecular attraction. Clear? छठा, पहले सरफेस एनर्जी।
क्या पढ़ेंगे बेटा? Surface energy. What is surface energy बेटा? It is the potential energy stored per unit area of a liquid surface under isothermal condition. It is the potential energy stored per unit area of a liquid surface under isothermal condition. It is the potential energy stored per unit area of a liquid surface under isothermal condition. Isothermal condition क्यों बोला बेटा? क्योंकि अगर आइसोथर्मल मतलब टेम्परेचर कांस्टेंट, अगर टेम्परेचर कांस्टेंट ना रहा तो जो पानी की लेयर्स है ना वो शफल होती रहती है due to convection of heat. पानी को जब आप गर्म करते हो तो उसकी जो नीचे की लेयर है ना वो ऊपर जाती है और ऊपर की लेयर एक एक करके नीचे आती है। तो it is the potential energy stored per unit area of a liquid surface under isothermal. Isothermal condition अगर नहीं रहा तो लिक्विड की लेयर तो क्या होती जाएँगी, चेंज होती जाएँगी, तो आप सरफेस एनर्जी का पता लगा नहीं पाओगे। ठीक है, तो what is surface energy? It is the potential energy. मतलब अगर एक लिक्विड सरफेस रेस्ट पे है, ओके, तो वो रेस्ट पानी का अप लेयर कितना पोटेंशियल एनर्जी स्टोर किया है पर यूनिट एरिया, उसे हम कहते हैं सरफेस एनर्जी। क्लियर मेरा बच्चा? एकदम पक्का? आगे बढ़े, अब आ जाते हैं सरफेस टेंशन पे। किस पे मेरा बच्चा? सरफेस टेंशन। ध्यान देना बच्चा, surface tension, capital T. What is surface tension? It is the force per unit length. Surface tension क्या है? एक फोर्स। कैसे? Per unit length acting at right angle, acting at right angle on an imaginary line drawn on the free surface of liquid. It is force per unit length acting at right angle on an imaginary line drawn on the free surface of liquid. It is the force per unit length. It is the force per unit length acting at right angle on an imaginary imaginary line drawn on the free surface of liquid. It is an imaginary line drawn. It is an, it is the force per unit length acting at right angle on an imaginary line drawn on the free surface of liquid. So therefore, pen change करेंगे. Therefore, surface tension is force per unit length. तो surface tension T is F upon L. Surface tension T क्या है मेरा बच्चा? F upon L. पक्का? Sure. SI unit is Newton per meter. Dimension is L0 M1 T minus 2. L0 M1 T minus 2. Correct? अब इसी के साथ तुरंत अपने को पढ़ लेना है molecular theory of surface tension. Molecular theory of surface tension. Clear? What is the molecular theory of surface tension? अब जरा ध्यान दो बच्चों, अच्छे से, एकदम अच्छे से ध्यान दो। ओके, ये एक वेसल है समझो, ठीक है, और ये वेसल में हमने तीन मॉलिक्यूल्स लिए, ए, बी और सी, बराबर। ये आपका मॉलिक्यूल ए है, ये आपका मॉलिक्यूल बी है और ये आपका मॉलिक्यूल सी है, ठीक है। हमने एक लिक्विड लिया और वो लिक्विड के अंदर मैंने कितने मॉलिक्यूल लिए? 3, whose sphere of influence A, B, C are as shown in the above figure. हमने एक लिक्विड लिया और उस लिक्विड के हमने 3 मॉलिक्यूल कंसीडर किए जिसके sphere of influence are A, B and C as shown in the above figure. अब ए का स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस जरा देखो बेटा, वो पूरी तरह से पानी के अंदर है, पूरी तरह से पानी के अंदर है। Therefore it is acted upon by, it is acted upon by cohesive force. It is acted upon by cohesive force from all possible direction. It is acted upon by cohesive force from all possible direction. Therefore, net force acting on the molecule is zero. Hence, it remains well inside the liquid. मतलब ये स्फीयर, ये जो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस ए का है ना बेटा, वो पूरी तरह से पानी के अंदर है, तो उसके ऊपर हर जगह से कोहेसिव फोर्स एक्ट हो रहा है। अरे मॉलिक्यूल किसका है? पानी का। आजू बाजू में क्या है? पानी। तो पानी और पानी के बीच में कौन सा फोर्स होगा? Cohesive force. अभी कोहेसिव फोर्स हर डायरेक्शन से अप्लाई हो रहा है क्योंकि हर जगह पे मॉलिक्यूल्स है। So net force acting on the molecule, देखना इसने इसको खा लिया, इसने इसको खा लिया, इसने इसको खा लिया, करेक्ट। अगर मैं यहां से एक और एक बनाऊं, इसने इसको खा लिया, करेक्ट। हर एक ने एक दूसरे को काट दिया, तो net force acting on the molecule is zero, therefore it remains well inside the liquid, correct. अब sphere of influence of B, sphere of influence of B lies slightly in surface film.
थोड़ा सा हिस्सा उसका कहां पर है बेटा? सरफेस फिल्म के अंदर है। दिख रहा है सबको एकदम पक्का? Therefore it is acted upon by net cohesive force in downward direction. It is acted upon by net cohesive force in नीचे, मतलब नीचे की ओर उसके ऊपर क्या एक्ट कर रहा है? कोहेसिव फोर्स। कौन से डायरेक्शन में? डाउनवर्ड। अरे ऊपर थोड़ी होगा, ऊपर तो एयर है, ऊपर थोड़ी ना कोहेसिव फोर्स होगा, तो कोहेसिव फोर्स सिर्फ कहां आएगा? नीचे। अरे बाबा मॉलिक्यूल है ना, ये एक छोटा सा मॉलिक्यूल है, यहां देख, ये एक छोटा सा मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल के ऊपर नीचे के डायरेक्शन में क्या फोर्स एक्ट कर रहा है? ये वाला मॉलिक्यूल इसको खींच रहा है, ये वाला मॉलिक्यूल इसको खींच रहा है, ये वाला मॉलिक्यूल इसको खींच रहा है, करेक्ट। तो वो उसके ऊपर एक नेट फोर्स एक्ट हो रहा है जो कहां डायरेक्ट कर रहा है? डाउनवर्ड, नीचे की ओर, correct. Due to which it is pulled well inside the liquid, उसे पानी के अंदर खींचा जा रहा है। क्लियर? एकदम पक्का। The sphere of influence of B slightly lies in partial film. Okay, it is acted upon by a net cohesive force in downward direction. Correct? एकदम पक्का। The sphere of influence of C, sphere of influence of C partially lie in air and partially lie in, partially कहां lie कर रहा है? लिक्विड में, और पार्शियली कहां लाई कर रहा है मेरा बच्चा? एकदम पक्का। तो इसके ऊपर, ऊपर की ओर शायद कोहेसिव फोर्स जा रहा है, करेक्ट, सॉरी एडहेसिव फोर्स जा रहा है, किसकी वजह से? एयर, ऊपर एयर मॉलिक्यूल्स है ना, एयर, करेक्ट। लेकिन अब एयर की वजह से एयर के मॉलिक्यूल्स ऑलरेडी दूर होते हैं, वो मॉलिक्यूल्स इस पानी के मॉलिक्यूल्स को कहां खींच के ऊपर लेके जाने वाले हैं? लेके जाने वाले हैं क्या? नहीं। तो इसके ऊपर भी क्या एक्ट होता है? एक नेट कोहेसिव फोर्स, कौन सा डायरेक्शन में? डाउनवर्ड डायरेक्शन में, नीचे। तो मॉलिक्यूल बी भी कहां खींचा जा रहा है? नीचे। मॉलिक्यूल सी भी कहां खींचा जा रहा है? नीचे। तो ऐसे सरफेस फिल्म में जितने भी छोटे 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 मॉलिक्यूल्स हैं वो सब के ऊपर एक फोर्स एक्ट कर रहा है जो उसे नीचे लिक्विड के अंदर खींचने की कोशिश कर रहा है, due to which number of molecules in the surface film goes on decreasing. इसकी वजह से ये सरफेस फिल्म में जो मॉलिक्यूल्स है ना, उसका नंबर धीरे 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 क्या होता है? कम। क्यों? अरे एक एक करके एक एक करके एक एक करके मॉलिक्यूल कहां जा रहा है? लिक्विड के अंदर जा रहा है। Due to which it gets shrink. Liquid की जो सरफेस फिल्म है वो धीरे धीरे क्या होती जाती है? Shrink. Since it can not shrink any further. अब बेटा एक मॉलिक्यूल गया श्रिंक हुई, दूसरा मॉलिक्यूल गया और श्रिंक हुई, तीसरा मॉलिक्यूल गया और श्रिंक हुई, चौथा मॉलिक्यूल गया और श्रिंक हुई, ऐसे मॉलिक्यूल एक एक करके जाते जा रहे हैं, तो कब तक श्रिंक होती रहेंगी? एक हद के बाद तो वो भी बोलेंगी ना अरे बस हो गया भाई, आई क्विट।
Correct. So since it cannot shrink any further, it acts as a stretched elastic membrane under tension. It acts as a stretched elastic membrane under tension called as surface tension, called as surface tension. ये है बेटा molecular theory of surface tension. दो या तीन मार्क के लिए क्वेश्चन आ सकता है, explain in detail molecular theory of surface tension. ये डायग्राम के साथ आपको आंसर लिखना है जो अभी मैंने बताया। Consider a liquid whose, consider a liquid, consider three molecules A, B and C, okay, whose sphere of influence are as shown in the above figure. Sphere of influence of A lies well inside the liquid. It is acted upon by cohesive force from all possible direction. Therefore, net force acting on the molecule is zero and it remains well inside the liquid. Sphere of influence of B lies partially in surface film. Thus, it is acted upon by a net cohesive force in downward direction, which tries to pull it inside the liquid. Sphere of influence of C lies partially in air and partially in surface film. Thus, it is acted upon by net cohesive force in downward direction, क्योंकि adhesive force due to air molecule क्या है? Negligible. तो इसके ऊपर भी net cohesive force कौन सा डायरेक्शन में एक्ट हो रहा है? नीचे डायरेक्शन में, correct? And it tries to pull it inside the liquid. अब ये एक एक करके एक एक करके जब पुल करेंगे तो number of molecules in the surface film goes on decreasing, due to which it gets shrink. Since, क्योंकि वो और ज्यादा श्रिंक नहीं हो सकती है, since it cannot shrink any further, it acts as a stretched elastic membrane under tension called as surface tension. ठीक है, तो ये एक लाइन है, एक लाइन के ऊपर force per unit length acting at right angle on an imaginary line drawn on the free surface of liquid is called as surface tension. Definition भी समझ गया इस एक्सपेरिमेंट से। अरे मेरा बच्चा क्लियर हुआ कि नहीं? श्योर। आपको क्वेश्चन क्या आ सकता है? क्या आ सकता है मेरा लाला question? Explain molecular theory of surface tension. कितने मार्क के लिए? मिनिमम तीन मार्क के लिए, डायग्राम के साथ, डायग्राम के साथ। क्लियर बच्चों? एकदम पक्का? आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चा। Relation between surface energy and surface tension. Relation between surface energy and surface tension. ठीक है, एकदम पक्का मेरा बच्चा? अरे हाँ कि नहीं? एक तो ये शेप ही रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहा है नालायक। ए बी सी डी, ये सी डैश, ये डी डैश, ये वायर की लेंथ एल, ये डिस्प्लेसमेंट डी एक्स, यहां पर फोर्स जा रहा है एफ, यहां पर फोर्स जा रहा है एफ डैश। ध्यान देना बच्चा, consider a rectangular frame of wire A B C D. हमने एक रेक्टेंगुलर फ्रेम कंसीडर वायर किया, वायर का A B C D. Consider a rectangular frame of wire A B C D with wire C D can slide over it and out any friction. हमने एक रेक्टेंगुलर फ्रेम कंसीडर किया वायर का A B C D such that wire C D can slide over it without any friction. अब इस फ्रेम को हमने क्या किया बेटा, एक सोप सॉल्यूशन में डिप किया और ऐसे हॉरिजॉन्टली हेल्ड कर दिया। This frame is dipped in a soap solution and held horizontally, forms film. बेटा जब, जब आप ऐसा कोई लूप लेते हो, लूप उसको ऐसे सोप सॉल्यूशन में डाल के बाहर निकालते हो तो उसके ऊपर एक परत बन जाती है ना, परत, उस परत को हम बोलते हैं फिल्म। अगर बचपन में मेले में गए थे आप, मेले में, तो मालूम है वो गुब्बारे फुलाने वाला था, सोप सॉल्यूशन के बबल्स बनाता था, तो वो आपको इतनी छोटी सी काली डब्बी देता था जिसमें सोप सॉल्यूशन होता था, आपको वो एक गल दिया जाता था, वो आप ऐसे डालते थे सोप सॉल्यूशन में, बाहर निकालते थे, उसके ऊपर एक फिल्म बनती थी, फिर ब्लो करते थे, उसमें से क्या निकलते जाते थे, बल, अब ये स्पीयर, सोप के बबल्स निकलते जाते थे, याद है कि नहीं? श्योर। तो वैसा ही कुछ ये अपने पास रेक्टेंगुलर फ्रेम ऑफ वायर है एबीसीडी, जहां पर सीडी जो है वो स्लाइड हो सकता है एबी पर विदाउट एनी फ्रिक्शन। हमने इस फ्रेम को क्या किया बेटा, एक पानी के सॉल्यूशन, सोप सॉल्यूशन में डिप किया और इसे हॉरिजॉन्टली प्लेस कर दिया, उसके ऊपर क्या बन गई, फिल्म। अब ये जो फिल्म उसके ऊपर बनी ना, if, if T is the surface tension of soap solution. If T is the surface tension of soap solution and L is the length of wire CD, a force F is equals to 2TL. A force F is equals to 2TL, okay, is exerted on wire CD, which pulls it towards AB to decrease the surface area of film. क्या किया बेटा, जब हमने उस सोप उस फ्रेम को सोप सॉल्यूशन में डिप करके ऐसे बाहर निकाला, ठीक है, तो वो अगर उस सोप सॉल्यूशन का सरफेस टेंशन टी है और वायर सीडी का लेंथ एल है, तो वायर सीडी के ऊपर एक फोर्स एक्ट होता है। कौन सा force? F is equal to two T L. Sir ये कहां से आया बताता हूं। अच्छा, ये फोर्स क्या कर रहा है? ये फोर्स सीडी को किसकी तरफ लेके जा रहा है बेटा? एबी की तरफ, जिसकी वजह से जो हमारी फिल्म बनी ना, जो हमारी परत, उसका एरिया क्या होगा? डिक्रीज होगा। उसका एरिया क्या होगा? Decrease. Pulls it towards AB to decrease the surface area of film. In order to increase the surface area of film, we apply a force F dash. We apply a force F dash of equal magnitude but opposite in direction, due to which wire displaces to C dash D dash by a small displacement dx.
बेटा क्योंकि ऑलरेडी सीडी पे एक फोर्स एफ अप्लाई हो रहा था जो उसको एबी की तरफ पुल कर रहा था, तो मैंने क्या अप्लाई किया, मैंने एक फोर्स अप्लाई किया एफ डैश, जिसका मैग्नीट्यूड सेम है लेकिन डायरेक्शन क्या है, अपोजिट, जिसकी वजह से सीडी मेरा वायर डिस्प्लेस हो गया और कहां पर आ गया, सी डैश डी डैश पर, और कितने से डिस्प्लेस हुआ, बाय स्मॉल डिस्प्लेसमेंट डीएक्स। अब फोर्स के वजह से डिस्प्लेसमेंट हुआ, so therefore work done in increase in area of film is given by, work done का फॉर्मूला क्या है बेटा, dW is equals to F dash into dx, force into displacement. So dW is equals, what is F dash? 2TL dx. Sir लेकिन F dash थोड़ी F है, अरे लेकिन मैग्नीट्यूड सेम है ना, इक्वल मैग्नीट्यूड, तो जितना F होगा उतना ही F dash भी होगा, सिर्फ डायरेक्शन अपोजिट है, ठीक है। तो dW is equals to 2TL into dx. अब यहां जरा यहां देख, अगर C, C dash, D dash, D ये एक रेक्टेंगल है, तो L उसका ब्रेथ है और dx उसका लेंथ है, length into breadth, length into breadth, length into breadth क्या होता है, एरिया। तो dW is equals to 2T into dA, 2T into dA. This work done is stored in the form of surface energy, बराबर ना, surface energy. So therefore E is equals to 2TdA. बेटा ये किसके लिए है, सोप सॉल्यूशन के लिए, for ordinary liquid, for ordinary liquid E is equals to 2, sorry, E is equals to T into dA, E is equals to T into dA, बराबर बेटा, क्योंकि सिर्फ सोप ही डबल फिल्म बनाता है, ठीक है। अच्छा अब मैं बताना भूल गया सर, ये कहां से आया, सर ये कहां से आया बेटा, what is the formula for surface tension? T क्या है, सॉरी टी क्या है, टी, टी होता है एफ अपॉन एल, ऊपर भेज तो एफ क्या मिलेगा, टी एल। सर 2 कहां से आया, 2 क्यों क्या आया, because soap form two films, सोप कितनी फिल्म बनाता है बेटा? दो। जैसे, जैसे अगर ये, ये एक, ये है बराबर परत है एक, ठीक है, तो एक फिल्म कहां बनेगी? इसके ऊपर वाले सरफेस को टच करते हुए, ऐसे ऊपर वाले सरफेस को। और दूसरी फिल्म कहां बनेगी, कैसे एक्सप्लेन करूं? यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, ठीक है। एक फिल्म ये, ये ऊपर वाली एज और ऊपर वाली एज को कनेक्ट करते हुए बनेगी, और एक फिल्म ये नीचे वाली एज और नीचे वाली एज को कनेक्ट करते हुए बनेगी। समझ पा रहे हो? दो फिल्म बनती है क्योंकि सोप सोल्यूशन जो होता है ना वो हल्का सा स्टिकी होता है। तो ऐसे सोल्यूशन जो स्टिकी होते हैं जैसे soap solution, paraffin wax, paraffin oil, honey, ये सारे कितनी फिल्म बनाएंगे बेटा? हमेशा दो फिल्म बनाएंगे, याद रखना। और ऑर्डिनरी लिक्विड हमारा पानी वगैरह एक ही फिल्म बनाएगा, इसलिए सिर्फ टीएल लिखते हैं हम लोग। समझा? एकदम पक्का? श्योर? ओके। इफ ड्रॉप्स कोलिएस्क, मतलब बहुत सारे ड्रॉप जुड़ के एक बड़ा ड्रॉप बन रहा है, तो ई का फॉर्मूला हो जाता है T four pi N R square minus R square. If drops coalesce और one drop breaks into many. अगर एक मतलब बहुत सारे ड्रॉप्स मर्ज होके एक ड्रॉप बना रहे हैं या एक बड़ा ड्रॉप ब्रेक होके बहुत सारे ड्रॉप बना रहा है, दोनों ही फॉर्मूले में या तो चेंज इन सरफेस एनर्जी का फॉर्मूला ये आएगा या फिर वर्क डन का फॉर्मूला ये आएगा, T four pi N R square minus R square. Direct तुम लोग को फॉर्मूला दे दे रहा हूं मैं, डायरेक्ट फॉर्मूला दे दे रहा हूं मेरा लाला, सीधा सिंपल और स्वीट वाला फॉर्मूला दे दे रहा हूं मैं। क्लियर गाइस? श्योर? एकदम पक्का? चलो इसके तुरंत बाद, तुरंत बाद हम लोग आ जाते हैं excess, sorry, excess pressure inside a liquid drop. Excess pressure inside a liquid drop, या फिर इसका दूसरा नाम लैपलेस स्फेरिकल मेम्ब्रेन, लैपलेस स्फेरिकल मेम्ब्रेन। दोनों नाम याद रखना है मेरा बच्चा, दोनों नाम याद रखना है, ठीक है। अरे हाँ कि नहीं लाला लोग, ठीक है। समझो ये एक ड्रॉप है, डॉटेड में सर्कल नहीं आएगा, नहीं आएगा, चलो कोई बात नहीं, करेक्ट। समझो ये एक अपना ये था, क्या बोलते हैं, ड्रॉप था जिसका रेडियस कितना था बेटा, आर, जो एक्सटेंड कितने से हुआ, डेल्टा आर से। इसका अंदर का प्रेशर था पी आई, बाहर का प्रेशर था PO. Consider a liquid drop of radius R with inside pressure PI and outside pressure PO. Since inside pressure is greater than outside pressure, बेटा अगर बाहर प्रेशर ज्यादा होता तो आपको ही लगता है ड्रॉप ब्रेक हो जाता, तो हमेशा प्रेशर कहां पर ज्यादा होता है, अंदर की ओर। तो PI is greater than PO, therefore excess pressure is given by PI minus PO, PI minus PO, बराबर। Okay, now if, if the drop expands, तो A1 कितना आता है, A1 4 pi r square, A2 क्या आता है, A2 4 pi r plus delta r the whole square. Expand हुआ ना, तो नया रेडियस क्या हो गया बेटा, r plus डेल्टा r। तो सॉल्व कर, 4 pi r square plus two r delta r plus delta r square, multiply कर चल, तो 4 pi r square plus 8 pi r delta r plus 4 pi delta r square, multiply किया 4 पाई के अंदर। Now increase in area, increase in area मतलब डीए कितना मिलेगा बोल, A2 minus A1, A2 मतलब 4 pi r square plus 8 pi r delta r plus 4 pi delta r square minus A1 कितना है, 4 पाई आर स्क्वायर, ये, ये cancel. Since delta r is very small, so therefore delta r square is negligible.
बराबर। अगर डेल्टा आर बहुत ज्यादा छोटा है तो डेल्टा आर स्क्वायर क्या होगा, नेग्लिजिबल, तो ये टर्म गया। तो डीए कितना मिला, डीए इंक्रीज इन एरिया कितना मिल गया मेरे बच्चे को बेटा, 8 pi r delta r. So work done, work done in increase in area is given by dW is equals to T into dA, अभी पढ़ा बराबर ना, तो dW is equals to T into dA कितना मिला, dA 8 pi r delta r, but work done is also given by, formula बोल, dW is excess force into displacement कितना हुआ है, delta R. But what is excess pressure guys? Excess pressure क्या होगा मेरा बच्चा, एक्सेस फोर्स अपॉन एरिया ना, प्रेशर क्या है, फोर्स अपॉन एरिया, तो एक्सेस प्रेशर क्या है, एक्सेस फोर्स अपॉन एरिया, तो यहां से एक्सेस फोर्स क्या मिलेगा, excess pressure into area, excess force will be excess pressure into area, बराबर। अब एक्सेस प्रेशर कितना है मेरा बच्चा, it is P I minus P O into area 4 pi R square. अरे इसके ऊपर अप्लाई हो रहा है इनिशियल एरिया के ऊपर, करेक्ट, पुट कर इधर पे, तो D W will be equal to P I minus P O into 4 pi R square delta R. पक्का मेरा लाला? अरे एक्सेस फोर्स की जगह पे ये वैल्यू डाल दी, ओके, ये इक्वेशन 1 है, ये इक्वेशन 2 है, सो देयरफॉर दोनों को इक्वेट कर, क्या मिलेगा, T eight pi R delta R is equals to P I minus P O into 4 pi R square delta R. तो delta R delta R cancel, एक पाई एक पाई कैंसिल, एक आर एक आर कैंसिल, फोर वन जा फोर टू जा, तो आंसर क्या मिला, two T is equals to P I minus P O into R.
यहां पर ये तो सब गया, सिर्फ आर बचा ना, तो P I minus P O कितना मिला बेटा, two T upon R. This is the expression for excess pressure inside a liquid drop. For soap bubble, क्योंकि सोप दो फ्लेम बनाता है, तो P I minus P O is equals to four T upon R. P I minus P O is equals to four T upon R. Clear बच्चा लोग, एकदम पक्का गाइस? दो साल कंसेक्यूटिव बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है, दो साल पहले। इसके पहले वाला एक क्वेश्चन भी लिख देते हैं, derive relation between surface energy and surface tension, बराबर। Third, derive an expression for excess pressure inside a liquid drop. मार्च 2015, मार्च 2016, दो साल तीन मार्क के लिए क्वेश्चन आ, आ चुका है, तीन मार्क के लिए क्वेश्चन आ चुका है। क्लियर बच्चा लोग, एकदम पक्का, हाँ कि नहीं? आगे बढ़े तो चलो आगे बढ़ते हैं मेरा बच्चा लोग, आ जाते हैं एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट पर। एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट, अब एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट पे बढ़ने के पहले एक बार पानी पी लूं, पानी पी लूं एक बार एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट पे बढ़ने के पहले। बच्चों एक मिनट, एक मिनट। हाँ તો પછી મુસ્તફા હશે ને મેમ, મુસ્તફા તો ટ્વેલ્થ ને પછી સાથે બેસાડી નાખજો ને મેમ. તો મુસ્તફાને મેમ ટ્વેલ્થ અને પછી ટેન્થ સાથે બેસાડી નાખજો ને તમે રૂમ આમાં ટુમાં.
તો તમે ટ્વેલ્થે બેસાડશો કા મેમ? ટ્વેલ્થે બેસાડશો કા? ટ્વેલ્થની ક્લાસમાં નહીં બેસી શકે. ચલો તમે આજે બેસાડો તો સહી, મેં જોઉં છું હમણાં પેલા તમે ચાર વાગ્યાનું પેપર છે, આવું છું સાત વાગ્યા તક આવું છું. હા ચલો बच्चों बढ़े आगे। अब एंगल ऑफ कांटेक्ट क्या है बेटा, समझो बात को। What is angle of contact? Okay, whenever a solid is in contact with a liquid, whenever a solid is in contact with the liquid, the angle between the angle between tangent drawn, okay, the angle between tangent drawn on the free surface of liquid, tangent drawn on the free surface of liquid and surface of solid, surface of solid in contact with the liquid measured inside the liquid, measured inside the liquid. दिख रहा है गाइस? जब कभी एक सॉलिड लिक्विड के कांटेक्ट में आता है तो एंगल जो बनता है किसके बीच में? टेंजेंट। कहां बनाया टेंजेंट? लिक्विड के फ्री सरफेस पे, और किसके साथ? सॉलिड का सरफेस। कौन सा सरफेस? जो लिक्विड के कांटेक्ट में। कहां पर मेजर किया? Inside the solid. Whenever a solid is in contact with a liquid, the angle between tangent drawn on the free surface of liquid and surface of solid in contact with the liquid measured inside the liquid. बेटा आपने को ये एंगल दिख रहा है, ये एंगल, ये एंगल होता है एंगल ऑफ कांटेक्ट, ये एंगल होता है एंगल ऑफ कांटेक्ट।
Whenever a solid is in contact with the liquid, the angle between tangent drawn on the free surface of liquid and surface of solid in contact with the liquid measured inside the liquid. पक्का? एकदम पक्का? श्योर? यहां देखो, यहां देखो। Whenever a liquid is in contact with a solid, whenever a liquid is in contact with a solid, the angle between tangent drawn on the free surface of liquid and surface of solid in contact with the liquid measured inside the liquid. Whenever a liquid is in contact with a solid, the angle between tangent drawn on the free surface of liquid and surface of solid in contact with the liquid measured inside the liquid is called as angle of contact. अब जब एक लिक्विड सॉलिड के कांटेक्ट में होता है ना बेटा, तो उसके ऊपर चार फोर्सेस एक्ट करते हैं। कितने फोर्सेस एक्ट करते हैं? फोर। फोर फोर्सेस। कौन से कौन से? ध्यान दें। पहला, net adhesive force AP bar due to solid molecules. पहला कौन सा फोर्स बेटा? नेट एडहेसिव फोर्स, ये ए है और ये P, AP bar. Net adhesive force AP bar due to solid molecules, और वो कहां एक्ट करता है? सॉलिड के अंदर, correct. Second, net cohesive force AQ bar due to liquid molecules.
due to liquid molecules. ध्यान दे, ध्यान दे, समथिंग लाइक दिस, एकदम पक्का, sure. Next, third, which is directed inside the liquid, net adhesive force due to air molecule, which is negligible. और fourth, gravitational force according to weight of molecule, which is again gravitational force according to weight of molecule, which is again negligible. Sure guys, एकदम पक्का। ग्रेविटी, जब एक लिक्विड सॉलिड के कांटेक्ट में आता है और अगर हम एक लिक्विड मॉलिक्यूल कंसीडर करें जो लिक्विड और सॉलिड के इंटरफेस पे है, जिसका स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस ऐसे हमें दिख रहा है, तब इसके ऊपर कितने फोर्स एक्ट करते हैं बेटा? चार। कौन से कौन से? पहला net adhesive force AP bar due to solid molecule, दूसरा net cohesive force AQ bar due to liquid molecule which is directed inside the liquid या inside the solid, net adhesive force due to air molecule which is negligible, and gravitational force according to the weight of molecule which is again negligible. ठीक है, अब बेटा इस एंगल ऑफ कांटेक्ट के तीन केसेस है। कितने केसेस है? तीन। चलो एक एक करके देखेंगे। पॉसिबल केसेस, ध्यान दो बेटा। वन, टू, थ्री, ठीक है, यहां देखो, ये पहला, ये दूसरा, ठीक है, और ये तीसरा, ठीक है। सबका एक मॉलिक्यूल बना लेते हैं, ठीक है बच्चों, एकदम पक्का। चलो यहां ध्यान दो, ठीक है। ये इसका एडहेसिव फोर्स, ये इसका कोहेसिव फोर्स, ये इसका एडहेसिव फोर्स, ये इसका कोहेसिव फोर्स, ये इसका एडहेसिव फोर्स। श्योर, नाम देते हैं मॉलिक्यूल्स को। ये आपका ए, ये पी, ये क्यू, ये आपका ए, ये आपका पी, ये आपका क्यू, ये आपका ए और ये आपका पी। बराबर बच्चा लोग, एकदम पक्का, जरा ध्यान देना, ठीक है, अच्छे से ध्यान देना। Okay, in case of liquid, in case of liquid which partially wets the solid surface, example kerosene. In case of liquid which partially wet the solid surface, example kerosene. Okay, net, net adhesive force due to solid molecule is greater than net cohesive force due to liquid molecule. Therefore, resultant force, resultant force Resultant force AR bar acts inside the solid. Resultant force AR bar acts inside the solid. Resultant force AR bar acts inside the solid, due to which liquid creeps downward. Liquid creeps downward, forming a concave meniscus. Angle of contact is acute. ऐसे लिक्विड जो सॉलिड सरफेस को पार्शियली वेट करते हैं, उसमें जो एडहेसिव फोर्स होता है ना सॉलिड मॉलिक्यूल की वजह से, वो बहुत ज्यादा होता है as compare to cohesive force liquid molecule की वजह से, जिसके वजह से resultant force AR bar acts inside the solid, जिसकी वजह से हमारा लिक्विड क्या हो जाता है, creeps downward forming a concave meniscus and angle of contact is acute. Angle of contact is acute. यहां पर in case of liquid which do not wet the solid surface, example mercury, example mercury, net cohesive force AP bar due to solid, net adhesive force AP bar due to solid molecule is less than net cohesive force AR bar due to AQ bar due to liquid molecules. Okay, due to which resultant force, जरा देख, तो resultant force AR bar दिख रहा है, पैरेललोग्राम लॉ से, हाँ, parallelogram law of vectorization, resultant force AR bar acts inside the liquid, resultant force AR bar acts inside the liquid, Due to which liquid creeps upward, forming a convex meniscus, forming a convex meniscus. Angle of contact is obtuse, correct? अरे यहां से अगर मैं एक टेंजेंट बनाऊंगा तो ये और ये कौन सा एंगल बनेगा? अक्यूट ऑब्ट्यूज एंगल बनेगा ना। यहां पर अगर मैं एक टेंजेंट बनाऊंगा, रेड कलर का टेंजेंट बनाते हैं, ये टेंजेंट बन गया बराबर, और ये दूसरा बना, करेक्ट। तो ये वाला जो है, ये वाला कौन सा एंगल है? अक्यूट एंगल है, ठीक है। यहां से अगर मैंने एक टेंजेंट बनाया, ओके, और ये वाला अंदर का पार्ट दिख रहा है, तो ये जो एंगल है मेरा बच्चा, कौन सा एंगल है? ऑब्ट्यूज एंगल है, correct. In case of liquid which completely wets the solid surface, example pure water and clean glass, pure water and clean glass. Okay, net adhesive force AP bar due to solid molecule is far greater as compared to net cohesive force due to liquid molecule, due to which resultant force AR bar acts along AP bar. Resultant force AR bar acts along AP bar. Resultant force AR bar acts along AP bar. No meniscus formation. Angle of contact is 0 degree. Angle of contact is 0 degree. Clear guys? एकदम पक्का बेटा। हम, हम वन शॉट में भी बहुत डिटेल में पढ़ रहे हैं, आप बोल सकते हो ये, हम वन शॉट में ही बहुत डिटेल में पढ़ रहे हैं गाइस। डायग्राम्स देख लो, ठीक है। एक का मैंने पूरा थियोरी लिखाया, बाकी का मैंने सिर्फ आपको ग्लांस दे दिया कि भाई do not wet the solid surface, mercury है, रिजल्टेंट फोर्स कहां एक्ट कर रहा है, यहां पर सॉलिड में, यहां पर लिक्विड में, ठीक है। यहां पर लिक्विड डाउनवर्ड क्रीप हो रहा है, यहां पर लिक्विड अपवर्ड क्रीप हो रहा है, यहां पर कॉन्केव मेनिस्कस बन रहा है, यहां पर कॉन्वेक्स मेनिस्कस बन रहा है। Angle of contact acute, angle of contact obtuse. इससे याद रखो, डिस्टिंग्विश से, तो आंसर कभी भूलोगे नहीं। क्लियर मेरा बच्चा लोग? जरा जल्दी से थम्स अप दिखा दो, जल्दी से थम्स अप दिखा दो बच्चों, बच्चों जल्दी से थम्स अप दिखा दो जल्दी से।
बहुत कम बच्चों के थम्स अप आए, अभी भी बहुत कम बच्चों के थम्स अप है, बहुत ही कम बच्चों के थम्स अप है। बच्चे नाराज है क्या? नाराज हो? थम्स अप क्यों नहीं दिखा रहे हो? जल्दी से जल्दी से, NI army, OP in the chat, OP in the chat, come on come on come on boy, come on. मेरे को जोश में लाओ थोड़ा सा, मैं थक गया हूं। इसके बाद एक और एक लेक्चर लेने का मेरे को, जल्दी से जोश में लाओ मेरे को। क्या बात है guys, love you all, love you all, love you all. चलो आगे बढ़े, अब आ जाते हैं guys capillarity. What is capillarity? The phenomenon of rise or fall in the level of liquid inside a capillary. एक ऐसा फेनोमेनन जिसमें लिक्विड राइज होता है या फॉल होता है, कहां पर? कैपिलरी के अंदर। कब? When it is dipped in a liquid. When it is dipped in a liquid is called as capillarity. The phenomenon of rise or fall in the level of liquid inside a capillary when it is dipped in a liquid. The phenomenon of rise or fall in the level of liquid inside a capillary when it is dipped in a liquid is called as surface, sorry, is called as capillarity. एक ऐसा फेनोमेनन जिसमें लिक्विड के अंदर, जिसमें कैपिलरी के अंदर लिक्विड या तो राइज हो जाता है या तो फॉल हो जाता है। कब? जब हम उस कैपिलरी को एक लिक्विड में डिप करते हैं, उसे हम कहते हैं कैपिलैरिटी, उसे हम कहते हैं कैपिलैरिटी। अब इसके कुछ एप्लीकेशन है, इसके बहुत सारे एप्लीकेशन है गाइस, पढ़े हम लोगों ने। क्या है इसके एप्लीकेशन गाइस? ओके, पहला, water rises to the top most leaf due to capillarity, बराबर।
Second, water rises in the cervices of rocks due to, due to capillarity, बराबर। Third, water rises in the cervices of rocks due to capillarity. Third, oil rises to the top of wick in a spirit lamp due to capillarity. और बहुत सारे एग्जाम्पल है गाइस, ठीक है। अब एक्सप्लेनेशन कि सर ये राइज और फॉल होता क्यों है, ये राइज या फॉल होता क्यों है सर, तो वो समझते हैं कि सर ये why does this rise and fall happen. तो एक्सप्लेनेशन समझने के लिए पहले अपने को ना दो नोट याद रखने हैं। नोट, पहला नोट क्या है बेटा, first, pressure above the concave surface is greater than pressure below it. Pressure above the concave surface is greater than pressure below it. मतलब अगर एक कॉन्केव सरफेस है तो इसके ऊपर अगर एक पॉइंट है P1 और नीचे वाला पॉइंट है P2, तो P1 पे प्रेशर ज्यादा होगा as compare to P2। Pressure above the concave surface, concave surface के ऊपर प्रेशर ज्यादा होता है as compare to pressure below it. Second, pressure above and below the plane surface is equal. Pressure above and below the plane surface is equal. मतलब क्या कि अगर एक प्लेन सरफेस है तो प्लेन सरफेस के ऊपर का प्रेशर और प्लेन सरफेस के नीचे का प्रेशर क्या होता है बेटा, सेम होता है। Pressure above and below the plane surface is equal. Clear? ये दो नोट आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं। अब आते हैं एक्सप्लेनेशन पे। तो यहां पर एक्सप्लेनेशन नहीं लिखते हम लोग, नहीं तो बच्चे बोलेंगे सर ने पढ़ाया तो नहीं, एक्सप्लेनेशन लिख दिया है। ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट पेज पे लिखते हैं हम लोग एक्सप्लेनेशन। ये क्या हो गया? ओके, चलो मेरी बात सुनो बच्चा। हम लोग क्या कर रहे हैं, हमने ना एक कंटेनर लिया, ठीक है, और इस कंटेनर थोड़ा, ठीक है, ठीक है, और इस कंटेनर में हमने लिक्विड, अपना लिक्विड भर दिया, ठीक है, और इसके अंदर हमने एक कैपिलरी डाल दी। कैपिलरी दिख रहा है आप लोगों को, ठीक है, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से यहां पर ना एक कॉन्केव सरफेस जैसा बन गया, दिख रहा है आपको? श्योर, एकदम पक्का। हमने एक लिक्विड लिया, ओके, और एक बीकर लिया, बीकर में लिक्विड लिया और उसके अंदर हमने कैपिलरी डाल दी, ठीक है। लिक्विड कैसा है, जो कैपिलरी को कैसे वेट कर रहा है, पार्शियली, पार्शियली वेट कर रहा है, इसलिए कौन सा सरफेस बना रहा है बेटा, कॉन्केव। अब मैं ना, मैं कुछ पॉइंट्स ले रहा हूं, A and B above and below the concave surface, C and D above and below the plane surface. मैंने चार पॉइंट लिए, A and B above and below the concave surface, C and D above and below the plane surface. अब A B C D पे प्रेशर कितना है बेटा, P A, P B, P C and P D, इन जगहों पे प्रेशर। अब देख, ये एक कॉन्केव सरफेस के ऊपर है, तो अभी हमने जो नोट पढ़ा वो नोट के according pressure at point A will be greater than pressure at point B. Agree करेंगे सब लोग? Pressure above the concave surface is greater than pressure below it, बराबर। दूसरा,
ठंडा
pressure at point C is equal to pressure at point D. C पे और डी पे प्रेशर क्या होगा, सेम, नोट के accordingly pressure above and below the plane surface is equal, बराबर मेरा लाला? अरे हाँ के नहीं? श्योर? अच्छा, pressure at point A is also equal to pressure at point C. इसका रीजन क्या है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर, दोनों एयर में चेक कर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर दोनों एयर में है, चेक कर। देख, pressure at point A is greater than pressure at point B, note 1 से मिला, बराबर। Pressure at point C is equal to pressure at point D, note 2 से मिला, चेक कर, above and below the plane surface equal है, एकदम पक्का। और pressure at point A is equal to pressure at point C, atmospheric pressure, दोनों एयर में, एयर का प्रेशर सेम होता है ना। अब इन तीनों को अगर मैं मिलाऊं, सी किसको इक्वल है, डी को, ए किसको इक्वल है, सी को, तो क्या मैं बोल सकता हूं ए और डी इक्वल है। So P A is equal to P D, कहां से मिला ये, फ्रॉम 2 एंड 3। तो क्या मैं ए की जगह पे डी लिख सकता हूं? तो pressure at point D is greater than pressure at point B.
बराबर मेरा बच्चा? अरे हाँ कि नहीं? तो pressure outside the capillary is greater than pressure inside it. Capillary के बाहर प्रेशर ज्यादा है as compare to pressure capillary के अंदर, तो बाहर का लिक्विड ना कैपिलरी के अंदर रश करता है। बाहर का लिक्विड कैपिलरी के अंदर क्या करता है? रश। क्यों? To maintain pressure difference. Liquid flows from a point at higher pressure to a point at lower pressure ना, बाहर प्रेशर ज्यादा है, अंदर प्रेशर कम है, तो बाहर का लिक्विड ट्यूब कैपिलरी के अंदर घुसता है, जिसकी वजह से कैपिलरी में लिक्विड क्या हो जाता है? राइज हो जाता है। तो ये राइज और फॉल किसके ऊपर डिपेंड करता है मेरा बच्चा? प्रेशर डिफरेंस के ऊपर, क्योंकि कैपिलरी डालने के बाद एक प्रेशर डिफरेंस क्रिएट होता है, उसकी वजह से बाहर का लिक्विड अंदर रश करता है। क्लियर? एकदम पक्का? सेम मैनर में, सेम मैनर में बेटा, अगर, अगर, अगर मैंने फिर से एक बीकर लिया और उसके अंदर मैंने फिर से लिक्विड डाल दिया और मैंने फिर से एक, फिर से एक कैपिलरी लिया। अब मैंने लिक्विड कौन सा लिया है बेटा, जो, जो कैसे वेट कर रहा है? Partially wet, sorry do not wet, जो वेट ही नहीं कर रहा है, जो मेरे कैपिलरी के वॉल्स को वेट नहीं कर रहा है। ठीक है, अब फिर से हम लोग चार पॉइंट्स लेते हैं, A B C D. A and B above and below the convex surface. यहां पर कॉनकेव सरफेस था, यहां पर कॉन्वेक्स सरफेस, बराबर। C and D above and below the plane surface. Pressure at point A, B पर पीबी, सी पर पीसी एंड डी पर पीडी। अब जरा चेक कर बेटा, अगर ए कॉन्वेक्स पर है तो बी कॉन्केव के पास है ना, तो अब pressure at point B will be greater than pressure at point A. अरे अब बी कॉन्वेक्स के पास है ना, कॉन्केव के पास है ना, यहां पर देख कॉन्केव के पास ए था तो ए पे प्रेशर ज्यादा था, ए कॉन्वेक्स पे है और बी कॉन्केव के पास है ना। अरे यहां देखना, तो कॉन्केव के पास कौन है? बी। ए तो कॉन्वेक्स सरफेस के ऊपर है ना, तो बी पर प्रेशर ए से ज्यादा होगा, बराबर। लेकिन pressure at point C is equal to pressure at point D, pressure above and below the same plane surface. अच्छा, pressure at point A is also equal to pressure at point C, atmospheric pressure agree करेंगे।
अरे बच्चों अग्री करेंगे कि नहीं? एटमॉस्फेरिक प्रेशर, बराबर। तो यहां पर से क्या मिलेगा? Pressure at point A is equal to pressure at point D from 2 and 3, बराबर। श्योर। तो क्या मैं ए की जगह डी लिख सकता हूं? तो pressure at point B is greater than pressure at point D, मतलब अब कैपिलरी के अंदर प्रेशर ज्यादा है एज कंपेयर टू कैपिलरी के बाहर। अब कैपिलरी के अंदर प्रेशर ज्यादा है as compare to outside capillary. तो लिक्विड कहां फ्लो होगा? हाई प्रेशर से लो प्रेशर ना, मतलब वो लिक्विड कैपिलरी के अंदर से बाहर निकलेगा। जब ये बाहर निकलेगा तो यहां पर लिक्विड क्या होगा? फॉल। यहां पर लिक्विड क्या हो रहा था? राइज, क्योंकि बाहर प्रेशर ज्यादा था, अंदर कम था, तो बाहर से पानी अंदर गया। अंदर प्रेशर ज्यादा है, बाहर कम है, तो अंदर का पानी बाहर गया, फॉल राइज। क्लियर बच्चों? पक्का बच्चा लोग? बच्चा लोग, बच्चा लोग आके नहीं? अमोल नो क्यों बोल रहा है बेटा? पूरी जान डाल के एक्सप्लेन कर दिया, अभी भी नो बोल रहा है मेरा बच्चा। चलो लास्ट पार्ट देख लेते हैं। मेरा चाय ठंडा हो जाएगा, साथ साथ मैं पी भी लेता हूं मैं। बच्चों बुरा नहीं मानना, चाय पी रहा हूं आपके सामने। Thank you Sumer, thank you so much Sumer, देख लिया आपका मैसेज बेटा मैंने। चलो बढ़े आगे, अब आ जाते हैं लास्ट पार्ट पे, rise of liquid inside a capillary. Rise of liquid inside a capillary, rise of liquid inside a capillary. Clear guys? एकदम पक्का। तो हम, हम क्या कंसिडर कर रहे हैं गाइस?
हमने क्या कंसीडर किया बेटा? हमने कंसीडर किया एक लिक्विड, ओके, जिसका, अ, हमने कंसीडर किया एक कैपिलरी जिसका रेडियस कितना है, रेडियस जिसका रेडियस आर है, ओके, जिसको हमने एक लिक्विड में डिप किया, जो लिक्विड कौन सा लिक्विड है, जो इसकी वॉल्स को कैसे वेट कर रहा है, पार्शियली वेट कर रहा है, ठीक है। अब जब, जब आपने इस कैपिलरी को लिक्विड के अंदर क्या किया बेटा, डिप किया, ठीक है, तो मॉलिक्यूल्स के बीच में, मॉलिक्यूल्स के बीच में एक फोर्स एक्सर्ट हुआ, मॉलिक्यूल्स के बीच में एक फोर्स एक्सर्ट हुआ। तो बहुत सारे मॉलिक्यूल्स है ना बेटा, तो ये मॉलिक्यूल ने इसको अपनी तरफ खींचा, ये मॉलिक्यूल ने इसको अपनी तरफ खींचा, ये मॉलिक्यूल ने इसको अपनी तरफ खींचा। तो वैसे ही जो ग्लास था ना, ग्लास, ग्लास वाले मॉलिक्यूल ने इसको अपनी तरफ खींचा, तो ग्लास बोलेगा भाई मैं भी किसी को खींचूँगा, करेक्ट। तो ऐसे एक फोर्स डेवलप हुआ एफ, ऐसे एक फोर्स डेवलप हुआ एफ। हर एक एक दूसरे को खींच रहे ना, तो एक आखिरी वाले ने क्या बोला कि भाई मैं तो ग्लास को भी खींच लूँगा, करेक्ट। अब इस फोर्स को हम लोग दो कंपोनेंट में रिजॉल्व करते हैं, इस फोर्स को हम दो कंपोनेंट में रिजॉल्व करते हैं, एक वर्टिकल कंपोनेंट, दूसरा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। ऐसे देखो ना बेटा, ये फोर्स है ना, तो ये, ये सारे फोर्स है, तो ऐसे एक वर्टिकल जाएगा, एक हॉरिजॉन्टल जाएगा, एक वर्टिकल जाएगा, ऐसे कैपिलरी, कैपिलरी का ये होगा ना बेटा ऐसा, तो यहाँ से ये फोर्स ना, तो एक vertical horizontal, vertical horizontal, vertical horizontal. तो आप चेक करो जितने भी हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। सपोज ये फोर्स है टी, तो ये हो जाएगा टी कॉस थीटा और ये हो गया टी साइन थीटा। वो फोर्स जो डेवलप हुआ सरफेस टेंशन की वजह से, उसको मैंने कितने कंपोनेंट में रिजॉल्व किया बेटा, दो कंपोनेंट में, correct, sure. Vertical component T cos theta, horizontal component T sine theta. अब सबका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट एक दूसरे को क्या कर लेगा, कैंसिल कर देगा। जो सबका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट एक दूसरे को क्या कर देगा, कैंसिल, तो बचेगा क्या, वर्टिकल। अच्छा, अब ये वर्टिकल कंपोनेंट ही रिस्पॉन्सिबल है उसको ऊपर राइज कराने के लिए। Okay, so total upward force is equals to, total upward force is equals to circumference into T cos theta. अरे अब ये जो टी कॉस थीटा है ये पूरे सरकमफ्रेंस पे एक्ट हो रहा है ना मेरा बच्चा, पूरे सरकमफ्रेंस पे एक्ट हो रहा है ना, हाँ कि नहीं? तो सरकमफ्रेंस into T cos theta, circumference मतलब 2 pi r into T cos theta, agree करेंगे। अच्छा, total downward force, total downward force will be equal to, नीचे क्या एक्ट करता है लिक्विड का? वेट, और वेट कितना होता है? एम जी। एम क्या होता है बेटा? Rho V g, density into volume, और वॉल्यूम सिलेंडर ना, पाई आर स्क्वायर एच और ये जी, बराबर। अब for liquid to be in equilibrium, अब लिक्विड इक्विलिब्रियम में रहने के लिए कंडीशन क्या बनेगी? Total upward force will be equal to total downward force. Total upward force कितना है मेरा बच्चा? 2 pi r T cos theta. Total downward force कितना है मेरा बच्चा? Rho pi r square h g. तो पाई पाई एक आर एक आर, तो क्या मिला यहां पर? Two T cos theta is equals to rho R H G. तो यहां से एच क्या मिलेगा? H, H will be equal to two T cos theta upon rho R G. This is the expression for rise of liquid inside a capillary. This is the expression, एकदम शॉर्ट और डिटेल में, सुंदर और शॉर्ट तरीके से, ठीक है। स्टेटमेंट्स बहुत सारे लिखने होंगे आपको गाइस, बहुत सारे, ठीक है। डिटेल डेरिवेशन आप मेरे कंसेप्ट बैच में देख सकते हो, ठीक है, sure. So guys this ends, this ends our surface tension का पार्ट। जो सरफेस टेंशन का पार्ट है वो हमने डिटेल में खत्म किया है, डिटेल में, हाँ गाइस, बहुत अच्छे से और डिटेल में खत्म किया है, ठीक है। तो in the next lecture will continue with static fluid and fluid dynamics, और हम लोग Mechanical Properties of Fluid को वाइंड अप करेंगे। Till the time keep studying, love you all, bye guys.